आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारा आज का प्रश्न है, निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? हमारे पास श्रृंखला दी गई है बहत्तर, छत्तीस, अट्ठारह और प्रश्न चिन्ह, और जो विकल्प दिए गए हैं ये है पहला विकल्प, दूसरा विकल्प, तीसरा विकल्प और ये है चौथा विकल्प। तो आइए अब हम इस प्रश्न को हल करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर श्रृंखला लिख लेते हैं बहत्तर, छत्तीस, अट्ठारह और प्रश्न चिन्ह के स्थान पर यहाँ हम रिक्त स्थान लिख देते हैं। अब हम देख सकते हैं कि बहत्तर और छत्तीस के बीच में जो अंतर है वो छत्तीस के बराबर है, छत्तीस और अठारह के बीच में अंतर जो है वो अट्ठारह के बराबर है। तो इसी तरह हम यहाँ से ये अनुमान लगाते हैं कि यहाँ पर जो प्रतिरूप प्रयोग किया गया है वह बराबर है कि अगर हम बहत्तर को यहाँ पर दो से भाग कर रहे हैं तो यहाँ पर ये छत्तीस के बराबर होगा। छत्तीस को अगर हम दो से भाग करते हैं तो अठारह के बराबर होगा। उसी तरह अगर हम अठारह को दो से भाग करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा नौ, जो कि हमारा उत्तर है। और यहाँ से हमारा जो विकल्प सही हो रहा है वह है विकल्प नंबर चार। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।